हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट आ गई है बेटे, directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर है बेटा ये आपकी 88 और ये है आपकी सिक्स, सेवन और एट्थ, तीनों ही क्लासेस के वर्कशीट है बेटा। ये तीनों ही क्लासेस के बच्चों को करनी है। स्टूडेंट को अपना नाम लिखना है, अपने क्लास टीचर का नाम लिखना है। और ये वर्कशीट जो है बेटा वो है आपकी 28 नवंबर 2020 की, यानी कि सैटरडे शनिवार की वर्कशीट। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन, आने वाली वर्कशीट टाइम से मिलती रहे। तो आज की थीम है बेटा एयर पोल्यूशन। आप देख रहे होंगे बेटा हर सैटरडे को एयर पोल्यूशन के बारे में या पोल्यूशंस के बारे में वर्कशीट आ रही है। किस लिए? क्योंकि आजकल पोल्यूशन इतना बढ़ा हुआ है। देखिए इस बार दिल्ली में पटाखे इतने कम छुड़ाए हैं, फिर भी आप देख रहे होंगे कि जैसे धुंधला धुंधला सा आसमान दिखता है। वो किस कारण होता है? वो पोल्यूशन के कारण हो रहा है। तो जो है सरकार आप लोगों तक ये बात पहुंचाना चाहती है कि हमें किन किन तरीक़ों से पोल्यूशन से बचना चाहिए, हमें पोल्यूशन नहीं फैलाना चाहिए, कौन कौन से साधन हैं जिनसे पोल्यूशन फैलता है। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए ये वर्कशीट दी गई है। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं। A, write good for the things that is good for our lungs and bad for the things that is bad for our lungs in the given boxes. नीचे बेट देखिए बेटा क्या दिए गए हैं, कुछ गुड थिंग्स दी गई हैं, देखिए जैसे ग्रीनरी, कुछ बैड थिंग्स दी गई हैं, देखिए जैसे ये फैक्ट्रियों का पॉल्यूशन, ये यहाँ पर पराली जलाई जा रही है और ये यहाँ पर गाड़ियों का प्रदूषण। तो ये ऐसी जो है बैड थिंग्स दी गई हैं, कुछ गुड थिंग्स दी गई हैं। जो गुड थिंग्स हैं उससे हमारे लंग्स को जो है क्या प्रभाव पड़ता है और बैड थिंग्स से हमारे लंग्स पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये बातें हमें इसमें बतानी है। तो देखिए बेटा सबसे पहले क्या है, देखिए ये फैक्ट्रियाँ लगाई गई हैं, इनसे जो धुआं निकलता है वो हमारे लंग्स के लिए गुड है या बैड है? तो वो हमारे लंग्स के लिए जो है बैड है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे बी ए डी, बैड। इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या है, ग्रीनरी ही ग्रीनरी है, बहुत अच्छा जो है वातावरण, बहुत अच्छी जो है प्रकृति, कितना अच्छा लग रहा है ये सारी चीज़ें देखकर। तो ये क्या है हमारे लंग्स के लिए, ये गुड है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे good, G double O D, good. आगे देखिए यहाँ पर पराली जलाई जा रही है, तो इससे क्या होता है, देखिए पोल्यूशन फैलता है ना, अलग से धुआं उठ रहा हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये किस, ये हमारे लंग्स के लिए क्या है बेटा, बैड है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बैड।
आगे है बेटा देखिए जो है पौधा दिखाई दिया गया, दिखाया गया है। पौधे तो क्या देते हैं हमें? ऑक्सीजन देते हैं। तो ये हमारे लिए क्या है? हमारे लंग्स के लिए, ये हमारे लंग्स के लिए बेटे गुड है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे गुड। और देखिए ये वाहनों से निकलने वाला धुआँ ये किसके अंदर जाता है? हमारे ही तो अंदर जाता है। तो ये किसके लिए? हमारे लंग्स के लिए क्या है बेटा? बैड है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे बैड। देखिए धुएँ की जो सारी चीज़ें हैं वो हमारे लंग्स के लिए बैड होती हैं। जो ग्रीनरी है, जो शुद्ध वातावरण है, पेड़ पौधे हैं, वो तो हमें ऑक्सीजन देते हैं, तो वो हमारे लिए बैड कैसे हो सकते हैं? वो हमारे लिए बेटा गुड है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे बेटा bad, good, bad, good, bad. तो ये तो हो गया बेटा हमारा ए का सॉल्यूशन। आगे देखते हैं बी। बी में क्या दिया गया है बेटा? देखिए यहाँ पर बी में दिया गया है कि जो है हमें read the read the report by W H A and answer the question given below. W H की रिपोर्ट दी गई है बेटा नीचे और हमें जो है उसको पढ़कर उसके क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। क्या है, पढ़ते हैं। Air pollution kills an estimated seven million people worldwide every year. तो इन्होंने बताया है बेटा कि इसमें लिखा गया है कि एयर पोल्यूशन के कारण यानी कि वायु प्रदूषण के कारण हमारी दुनिया में, हमारे संसार में, इस वर्ल्ड में हर वर्ष कितने एस्टिमेटेड यानी कि अंदाज़ा है कि सेवन मिलियन लोग मरते हैं। क्या होते हैं बेटा? सेवन मिलियन लोग मरते हैं। World Health Organization data shows that nine of ten people breathe air that exceeds WHO guideline limits containing high level of pollution. इन्होंने कहा है बेटा कि डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन लिमिट्स के अनुसार हाई लेवल बड़े तौर पर जो है पॉल्यूशन के कारण क्या होता है, दस में से नौ लोग इस हवा में सांस लेते हैं और जो है human activities that are major sources of outdoor air pollution, यानी कि मनुष्य को जो है ये वायु पोल्यूशन बहुत ही खतरा पहुंचाता है। ये एक मुख्य कारण है वायु पोल्यूशन जो है हमें बाहर निकलने पर हमें अच्छी हवा नहीं मिलती और हमारे जो है शरीर के लिए, हमारे लिए ये हवा जो है अच्छी नहीं है। ये एक मुख्य कारण है आगे है बेटा इंक्लूड, यानी कि इसमें कुछ गतिविधियाँ इंक्लूड है, मतलब कि कुछ जो मेन कारण, मेन सोर्सेज हैं जो कि इसमें इंक्लूड हैं। सबसे पहले बेटा fuel combination from motor vehicle, car and heavy duty vehicles, यानी कि क्या है, जो मोटर व्हीकल होते हैं, जो कार होती हैं, जो हैवी ड्यूटी के व्हीकल्स होते हैं, उनसे क्या होता है बेटा, बहुत ज़्यादा मात्रा में धुआँ निकलता है जो कि हमारे लिए ख़तरनाक है। आगे बेटा सेकंड पे हीट एंड पावर जनरेशन, क्या है, oil and coal power plants and boilers, क्या है बेटा, बॉयलर्स, यानी कि जो हीट, गर्म और पावर जनरेशन वाले जो स्रोत होते हैं हमारे, जैसे ऑयल, कोल पावर प्लांट्स, तो इनसे क्या होता है, इनसे भी जो है ये भी हमें क्या पहुंचाते हैं, हानि पहुंचाते हैं। इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़, जो इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़ हैं बेटा, जैसे manufacturing factories, miners and oil refineries, तो इनसे क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग की फैक्ट्री है वैसे तो हमारे लिए क्या है, एक फैसिलिटी है, तो क्योंकि ये मैन्युफैक्चरिंग का काम करके हमें जो है नई नई चीज़ें देती है, लेकिन वैसे इनसे जो पोल्यूशन निकलता है, इनसे जो धुआँ निकलता है, ये जब काम करते हैं तो क्या होता है बेटा, इनसे ये हमारे जो है हमारे लिए ख़तरनाक होते हैं। इनसे जो धुआँ निकलता है वो हमारे ही अंदर जाता है। जैसे ही माइनस होते हैं या ऑयल रिफाइनरीज होती हैं जिनमें ऑयल बनता है, तो वो भी ऐसे ही हमारे लिए ख़तरनाक होती हैं। इसके बाद है बेटा municipal and agriculture waste site and waste burning. जो बेटा म्यूनिसिपल कमेटीज़ होती हैं, जो एग्रीकल्चर के जो क्षेत्र में जो हमारे वेस्ट साइट्स हैं, जिनको क्या किया जाता है, रिसाइकलिंग करके जो हमारा कूड़ा वगैरह होता है, साइट्स होती हैं ये, उसमें वेस्ट सामान को क्या किया जाता है, रिसाइकिल किया जाता है बेटा। और तो वो रिसाइकल तो ऐसे नहीं हो सकता, उसमें को बनाने में जो है हमें टाइम भी लगता है, वो पोल्यूशन भी फैलाते हैं। तो ये क्या है, ये भी बेटा एक वायु पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन का कारण है। Residential cooking, heating and lighting with polluting fuels, यह क्या है बेटा, रेजिडेंशियल जिन क्षेत्रों में हम रहते हैं उनमें जो हम अपना खाना बनाते हैं, जैसे कि गांव में चूल्हे पर खाना बनाते हैं तो लकड़ियों से बनाते हैं, उसमें चूल्हे में लकड़ियाँ डालते हैं तो उसमें पोल्यूशन ही तो फैलता है, हीटिंग होती है और जो है लाइटिंग विद पोल्यूटिंग फ्यूल्स, यानी कि जो लाइटिंग वगैरह होती है, आपने देखा होगा शादी ब्याह वगैरह में बहुत सारी लाइटिंग वगैरह की जो है सुविधा होती है, वो भी क्या करती है, हमें कहीं ना कहीं पोल्यूशन ही देती है। तो आगे देखिए बेटा, इस worksheet के बेस पर कुछ दिए गए हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है what are the major sources of air pollution in Delhi, यानी कि कौन से मेजर सोर्सेज हैं जो एयर पोल्यूशन करते हैं दिल्ली में। एयर पोल्यूशन के मेन सोर्सेज, मेजर सोर्सेज क्या हैं? तो, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेटा व्हीकल्स, आप लिखेंगे व्हीकल्स और आप लिखेंगे जो है मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज। यहाँ पर आप लिखेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे व्हीकल्स, फिर लिखेंगे मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज और municipal and agriculture waste sites and waste burning. आप जो है ऐसे इसका आंसर लिखेंगे, burning the major sources of air pollution in Delhi. या आप ऐसा पूरा लिखेंगे। पहले आप लिखेंगे व्हीकल्स, फिर आप लिखेंगे बेटा मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज एंड फिर लिखेंगे बेटा municipal and agriculture wastage sites and waste burnings are the are the major sources of air pollution in Delhi. आप ये बेटा सारा यहाँ पर जो है लिखेंगे। मैं एक बार फिर से बताती हूँ बेटा, पहले आप लिखेंगे vehicles, manufacturing factories, municipal and agriculture waste sites and waste burning are the major sources of air pollution in Delhi. तो आप ये हो गया बेटा आपके क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। जिन जिन के नीचे मैंने अंडरलाइन किया है बेटा वो आपको आंसर में लिखना है। आगे है बेटा how many people die every year due to air pollution, यानी कि कितने लोग मरते हैं एयर पोल्यूशन से जो है हर साल। तो बेटा एयर पोल्यूशन से हर साल यहाँ पर हमने पढ़ा था, देखिए हमने यहाँ पर पढ़ा था, देखिए सेवन मिलियन ये रहा, हम यहाँ पर लिखेंगे seven S C V E N seven million people, आगे ये लिख देंगे बेटा die every year due to air pollution. उसके बाद आप ये यहाँ पर लिख देंगे seven million people die every year due to air pollution. तो ये हो गया बेटा आपके सेकंड क्वेश्चन का आंसर। आगे बेटा write the full form of W H O. देखिए ये रही आपकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। आप जो है यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की लिख लेंगे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। आगे देखिए Fill in the blanks using the hints given in the box, यानी कि कुछ ये जो है हिंट दिए गए हैं और नीचे कुछ जो है सेंटेंसेस दिए गए हैं, उनमें ब्लैंक स्पेस है, उनमें ये हिंट को हमें जो है ऐड करना है। सबसे पहले है बेटा Delhi is facing a big big challenges of air pollution now a day, यानी कि जो है हर दिन दिल्ली पोल्यूशन, दिल्ली जो है क्या कर रही है, दिल्ली एक चैलेंज को फेस कर रही है एयर पोल्यूशन के। So I will not use on this Deepawali. तो यहाँ पर क्या आएगा बेटा, पहले में आएगा हमारा फायर क्रैकर्स। क्या आएगा बेटा, फायर क्रैकर्स। इसके बाद है I will request my parents to adopt blank when they go their office. क्या आएगा बेटा यहाँ पर, यहाँ पर आएगा कि I will request, मैं अपने पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो है जब हम ऑफिस जाते हैं तो क्या करें, हम जो है कार पूलिंग करें। C A R P O double L I N G, ये हो गया बेटा हमारे दूसरे नंबर के ब्लैंक्स में। इसके बाद है everyone must switch off the engine of this vehicles when red light is on. यहाँ पर क्या आएगा बेटा, ऑन, ये रहा ऑन, ये आएगा हमारा थर्ड में। और इसके बाद है बेटा I will plants at least two, two saplings, यहाँ पर आएगा S A P L I N G S, ये आएगा हमारा फोर में। Saplings to make my city neat and clean. तो बेटा यहाँ पर होती है आपकी worksheet कंप्लीट। I hope आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। Thank you dear, thanks for watching.